जुलाई अगस्त के महीने में लगने वाले colourful पत्तियों वाले पौधे, colourful पत्तियां जो कि गार्डन में काफ़ी ज़्यादा कलर ऐड करता है। अगर आप फूल वाले पौधे नहीं लगा सकते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है ये colourful पत्तियों वाला पौधा। फूल फल सब्जी इन पौधों की तो थोड़ी केयर करनी पड़ती है, लेकिन colourful पत्तियों वाले जो पौधे होते हैं ये थोड़ी सी कम केयर में भी अच्छे से चल जाते हैं। इनमें से काफ़ी सारे कुछ ऐसे हार्डी पौधे भी होते हैं जिनकी बहुत ज़्यादा देखरेख करनी नहीं पड़ती है। तो colourful पौधे ऐसे ऐसा ऑप्शन है लगाना जहाँ की धूप नहीं आती है, बहुत मिनिमम सी धूप आती है। ऐसी जगह हम फल फूल सब्जी ये नहीं लगा सकते। वहाँ हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन बच जाता है कि हम वहाँ colourful पत्तियों वाले पौधे लगाएं। वैसे कहा जाए तो colourful पत्तियों वाले पौधे से भी हम खूबसूरत colourful गार्डन बना सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरा ये कॉर्नर, मेरे गार्डन का ये हिस्सा काफ़ी ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत लगता है क्योंकि मैक्सिमम colourful पौधे मैंने यहीं पे रखे हैं। काफ़ी ज़्यादा कलर उभर के आता है और बरसात के दिनों में कलर काफ़ी वाइब्रेंट से भी दिखने लगते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन से colourful प्लांट हैं जिन्हें कि हम अपने गार्डन में लगा सकते हैं और बहुत ही कम केयर में और अच्छा एक खूबसूरत गार्डन बना सकते हैं अगर आपके गार्डन में धूप नहीं आती है या बहुत कम धूप आती है। इनमें से फ्रेंड्स सबसे पहला जो पौधा आता है वो है फ्रेंड्स कोलियस। आप कलर देख सकते हैं, मेरा ये कोलियस का पौधा सिर्फ एक ही पौधा है, इसमें दो स्टेम नहीं है। एक ही स्टेम में दो कलर के इसमें पत्तियां निकल रही है। ये काफ़ी बार ऐसी वेरिएशन कोलियस में हमें दिखने को मिल जाती है। तो कोलियस के पौधे गार्डन में काफ़ी वाइब्रेंट सा कलर ऐड करता है। बारिश के दिनों में, जब गर्मियों के मौसम में इसके कलर फेड हो गए थे, बारिश का मौसम आते ही इसके कलर एकदम से उभर के आते हैं। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। तीस से पैंतीस रुपए में आपको नर्सरी में ये पौधे मिल जाएंगे। कहीं कहीं तो आपको ये पौधे बीस पच्चीस रुपए में भी मिल जाते हैं। मेरे पास कई सारे कलर के कोलियस के पौधे हैं और हमेशा इस पौधे को फ्रेंड्स आपको कटिंग से ग्रो करते रहना है। कम से कम साल में दो बार या तीन बार तो आपको इसे कटिंग से ग्रो करना ही है। जैसे कि आप ये पौधे देख सकते हैं काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। अब कुछ ही टाइम के बाद मैं इसकी कटिंग तैयार करूँगी और कटिंग तैयार करके फिर वो पौधे मुझे रखने हैं पूरी विंटर, क्योंकि इसे अगर मैं रखने जाऊंगी तो ये पौधे फ्रेंड्स आप भी फूल प्रोड्यूस करने लगेंगे, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। और जैसे ही फूल इसमें आने लगे तो फूल को पिंच करके हटाना है, लेकिन काफ़ी बार क्या होता है फूल जितने भी हम पिंच करते हैं फिर भी इसमें फूल आते रहते हैं। मीन्स इस पौधे का टाइम पीरियड जो है अब कंप्लीट होने में है। ऐसी कंडीशन में अगर आप कटिंग लगा लेते हैं तो पौधा बहुत लंबे समय तक चलता है। अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स क्रोटोन। क्रोटोन में बहुत सारी कलर वेराइटी मिल जाएगी, काफ़ी खूबसूरत लगता है। एक दो घंटे की धूप में बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो जाता है। मैंने तो कंप्लीट धूप में ही रखा है, पूरे दिन की धूप में मेरा पौधा रह जाता है। लेकिन अगर आप नए नए पौधे लगा रहे हैं तो आप क्रोटोन के थोड़ी कम धूप में रखिए, जिससे कि आप इस पौधे की जो खूबसूरती है इसे आप ले सके। अगर आपकी बालकनी में एक दो घंटे की ही धूप आती है तो ये पौधा बेस्ट है, आप लगा सकते हैं।
इसके बाद अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स क्लैडियम। क्लैडियम के पौधे को भी आप ज़रूर ग्रो करिए क्योंकि ये भी एक बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला पौधा है जो कि गार्डन में काफ़ी खूबसूरत कलर ऐड करता है। देख सकते हैं मेरे पास दो वेराइटी है और दोनों में काफ़ी खूबसूरत कलर आ रहा है। तो बारिश के दिनों में कलर और ज़्यादा उभर के आ जाता है, इसीलिए कलर वाले पौधे को भी आप लगा के काफ़ी खूबसूरत कलर अपने गार्डन में ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स रियो का ये ट्राई कलर आप लगा सकते हैं। रियो में एक वेराइटी और है जिसमें सिर्फ दो कलर होते हैं, लेकिन ये ट्राई कलर में कई सारे कलर आपको दिखने को मिलेंगे, जैसे पिंक, ग्रीन, वाइट, पर्पल इस तरीके से। और इसी में एक और वेराइटी जो आती है वो कुछ इस तरीके की होती है, एक तरफ पर्पल और एक तरफ ग्रीन। तो आप दोनों ही लगा सकते हैं। वैसे ट्राई कलर लगाएंगे तो गार्डन में कलर काफ़ी अच्छा ऐड होता है। इसके बाद फ्रेंड्स अल्ट्रानेंथ्रा की लालसा वाली वेराइटी, अल्ट्रानेंथ्रा की वैरायटी आप लगा सकते हैं। अल्ट्रानेंथ्रा में भी मेरे पास कई सारी वैरायटी है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं लालसा जो कि वाइन कलर हमारे गार्डन में ऐड करता है। एक ये गोल्डन दुरंतो देख सकते हैं, ये भी एक अल्ट्रानेंथ्रा की ही वैरायटी है जिसे हैज के रूप में ग्रो किया जाता है। इसका गोल्डन वाइब्रेंट कलर गार्डन में काफ़ी खूबसूरत लगता है। अगला जो पौधा आप अल्ट्रानेंथ्रा में लगा सकते हैं वो है अल्ट्रानेंथ्रा की ये ग्रीन वाली वेराइटी, बहुत खूबसूरत लुक आता है और विंटर में इसके कलर काफ़ी बदल जाते हैं, इसमें एक आध कलर और मिक्स हो जाता है तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो आप अल्ट्रानेंथ्रा की भी वैरायटी लगा सकते हैं। किसी फ्रेंड ने पूछा था कि उनके यहाँ पे अल्ट्रानेंथ्रा काफ़ी महंगे आते हैं, लेकिन हमारे यहाँ फ्रेंड्स अल्ट्रानेंथ्रा का एक छोटा सा पौधा अगर हम लेने जाते हैं तो वो पाँच या दस रुपये में आसानी से मिल जाता है। बहुत बड़ा पौधा नहीं, बहुत ही छोटा, जस्ट इतना सा पौधा अगर हम लेने जाएँ जड़ जड़ों के साथ तो वो हार्डली पाँच या दस रुपये में मिल जाता है। आप बहुत बड़े पौधे लेने जाएंगे तभी आपको वो ज़्यादा महंगे आएंगे। अगला जो पौधा है फ्रेंड्स जिसे कि आप अपने गार्डन में लगा के कलर ऐड कर सकते हैं वो है फ्रेंड्स डेविल बैकबोन। आप देख सकते हैं कितना ही खूबसूरत इसमें कलर आता है और विंटर में इसमें पिंक कलर ऐड हो जाता है। अगला पौधा है friends copper plant. Copper plant भी बहुत खूबसूरत लगता है। मेरे पास ये ग्रीन कलर का है, इसी में पूरी तरीके से कॉपर कलर का भी आपको मिल जाएगा। तो ये पौधा भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है, कटिंग से बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं। फिर फ्रेंड्स आप इस टाइम ले सकते हैं पॉइंसेटिया का पौधा, जो कि आने वाले विंटर सीजन में इसकी पत्तियों में कलर आने लग जाता है। अभी तो ये पौधा पूरी तरीके से ग्रीन दिख रहा है, मेरे पास ये रेड कलर का है। होने को ये पौधा आपको पिंक और रेड, वाइट इस तरीके का काफ़ी सारे कलर में मिल जाएंगे, लेकिन अभी आपको ये ग्रीन दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे विंटर नज़दीक आएगा इसमें रेड कलर उभर के आने लगता है। तो ये पौधा भी आप ले सकते हैं जो कि कलर ऐड करने के लिए बहुत अच्छा पौधा है। इसके बाद फ्रेंड्स आप गार्डन में कलर ऐड करने के लिए मनी प्लांट लगा सकते हैं। मनी प्लांट में ये जो आप देख रहे हैं ये है एंजॉय फोटोस। इसके अलावा फ्रेंड्स आप marble queen money plant, golden money plant, ये सब लगा सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छा कलर हमारे गार्डन में ऐड करता है। इसके बाद फ्रेंड्स आप एग्लोनिमा की वैरायटी लगा सकते हैं जो कि गार्डन में काफ़ी सारा कलर देता है। एग्लोनिमा में बहुत सारी वैरायटी आपको दिखने को मिलेगी। एक दो भी पौधे अगर आप लगा लेते हैं तो उसी से ही आपका गार्डन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और colourful दिखने लगता है। इस पौधे को बिल्कुल भी धूप की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ ब्राइट लाइट में रखिए, बहुत अच्छे से ग्रो होता है। फिर फ्रेंड्स आप पैंडानस का पौधा लगा सकते हैं। ये ग्रीन और येलो लाइनिंग वाला पैंडानस का पौधा काफ़ी खूबसूरत और आई कैचिंग सा लुक देता है, बहुत ही वाइब्रेंट सा लुक देता है। जड़ों के पास से फैलता है, इसलिए बहुत अच्छी तरीके से आप ढेरों बहुत आसानी से आप ढेरों पौधे बना सकते हैं। अगला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स कॉक्सकॉम। ये पौधा फूलों वाला पौधा है, लेकिन इसके फूल जो है वो लगभग अगस्त एंड में या सितंबर तक आएंगे। तो अभी इसके लिए फ्रेंड्स आप इसकी खूबसूरत पत्तियों के लिए ग्रो कर सकते हैं, यानी ये पौधा खूबसूरत पत्तियों के साथ ग्रो होता है और साथ में बहुत ही स्टेबल फ्लावरिंग भी करता है। अगला पौधा है friends purple heart. Purple heart के पौधे को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए, क्योंकि सिर्फ ग्रीन ग्रीन गार्डन बहुत सुंदर नहीं लगता है, जिसमें अगर बीच बीच में अगर हम पर्पल कलर ऐड कर दें तो गार्डन की खूबसूरती बढ़ जाती है। और बारिशों के बारिश के दिनों में फ्रेंड्स इसमें बहुत छोटे छोटे पिंक कलर के फूल भी खिलते हैं जो कि बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो इस पौधे को कटिंग से लगाना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके बाद फ्रेंड्स स्वीट पोटैटो वाइन को भी आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करिए, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा colourful हमारे गार्डन बन सके। इसमें कई सारी वैरायटी आती है, मेरे पास भी तीन चार वैरायटी के पौधे हैं, देख देख सकते हैं आप, काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर स्वीट पोटैटो वाइन को ग्रो करिए। इसके बाद ये देख सकते हैं, ये है फाइलोडेंड्रॉन का आ, सिल्वर कलर वाला पौधा जो कि बहुत खूबसूरत लगता है। अभी ये नया एडिशन है मेरे गार्डन में, मैंने कटिंग से लगाया है और दो तीन पत्तियाँ ही इसमें निकली है। जब पूरा बास्केट भर जाता है तो ये पौधा बहुत सुंदर लगता है। फिर फ्रेंड्स आप ये सिल्वर डस्ट वाला पौधा भी लगा सकते हैं। विंटर सीजन में इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। वैसे परमानेंट पौधा है, तेज़ धूप की वजह से थोड़ा डल स्थिति में चला जाता है, लेकिन इस टाइम आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाइनीज़ एवरग्रीन का पौधा ज़रूर लगाएं। ये भी एक बहुत ही अच्छा पौधा है जिसमें बीच बीच में ऐसे फूल निकलते हैं। वैसे इसके फूल बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं होते हैं, लेकिन आप इसकी खूबसूरत पत्तियों के लिए ये पौधा लगा सकते हैं। अगला पौधा है फ्रेंड्स सिंगोनियम। सिंगोनियम में ग्रीन और पिंक मेरे पास दो कलर के हैं और इसमें ड्वार्फ वेराइटी वाला भी है, लेकिन आप ये पिंक वाला लगाइए जो कि गार्डन में कलर ऐड करता है। इसके बाद फ्रेंड्स आप सॉन्ग ऑफ इंडिया के पौधे को भी लगा सकते हैं। ये भी गार्डन में काफ़ी वाइब्रेंट कलर ऐड करता है, क्योंकि इसमें येलो और ग्रीन ये जो कलर आता है ये काफ़ी वाइब्रेंट उभर के आता है। अगला जो पौधा है वो है friends rubber plant. Rubber plant में कई सारी वेराइटी दिखने को मिलती है, जैसे ग्रीन और ये डार्क कलर का, एक एकदम से ब्लैक कलर का भी आपको दिखेगा और फिर फ्रेंड्स आपको वेरीगेटेड भी दिखेगा। तो आप कोई सा भी लेके लगा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत कलर हमारे गार्डन में ये पौधा भी ऐड करता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये सिंगोनियम की ड्वार्फ वाली वेराइटी है जिसकी छोटी पत्तियों वाला है, ये भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसके बाद फ्रेंड्स आप ये वाला मनी प्लांट की तरह ही ग्रो होने वाला फाइलोडेंड्रॉन का हार्ट लीफ वाला ग्रो कर सकते हैं। इसमें कुछ इस तरीके से वेरीगेटेड तरीके से पत्तियां आती है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है।
तो इसे आप ग्रो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप वॉन्डरिंग जू के पौधे को भी ग्रो कर सकते हैं। मैंने एक डंटी ऐसे ही यहाँ लगा दी और मेरे आदर जगह बहुत सारे पौधे लगे हुए हैं। तो वॉन्डरिंग जू भी काफ़ी अच्छा कलर हमारे गार्डन में देता है, तो इस पौधे को भी आप लगा सकते हैं। अगला पौधा है friends ribbon grass. Ribbon grass होने को तो ग्रीन प्लांट है, लेकिन ये भी ग्रीन में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसमें ग्रीन और वाइट लाइनिंग जो देख रहे हैं आप, बहुत खूबसूरत लुक इसका आता है। तो इसे भी आप लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। जड़ों के पास से फैलता है और बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। अगला पौधा है फ्रेंड्स जेड में वेरीगेटेड वाली वैरायटी। ये जेड जो आप देख रहे हैं ये मेरे ग्रीन वाली वैरायटी है, इसी में आपको मिलेगा जो कि वेरीगेटेड होता है, जिसमें पिंक और वाइट मिक्स आपको दिखेगा। मैं पिक्चर लगा दूंगी, आप देख सकते हैं। वो भी आप लगाएं, अगर आपको दिखे नर्सरी में तो ज़रूर लगा लें, जिससे कि आपका गार्डन उससे भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और colourful हो जाए। इसके अलावा फ्रेंड्स आप इस टाइम कैलाथिया के पौधे लगा सकते हैं। कैलाथिया में आपको इस टाइम बहुत सारी वेराइटी मिल जाएगी, जो कि बरसात के दिनों में काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो होता है। तो मेरे पास कैलाथिया के पौधे नहीं है, मैं नर्सरी में अगर मुझे दिखेगा तो बहुत जल्दी मैं भी अपने गार्डन में ऐड करूंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स colourful पत्तियों के साथ भी हम अपना गार्डन को काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत colourful बना सकते हैं। और ये सारे ही पौधे बहुत आसानी से कटिंग से लग जाते हैं और बारिश के दिनों में तो बहुत जल्दी प्रोपोगेट कर सकते हैं। हम इन एक पौधे के साथ बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की जानकारी, I hope आपको पसंद आई हो। पसंद आए तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं फ्रेंड्स, then please please इसे सब्सक्राइब भी करें, साथ में बेल बटन भी दबाएं, जिससे कि आगे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अब अगले किसी वीडियो में नई किसी इंटरेस्टिंग सी जानकारी के साथ। Okay then bye.